Hello students, welcome back to Zaifa classes. तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 13 तक हमने किया था लास्ट वीडियो में। चैप्टर चल रहा है हम लोग का probability, chapter number 14 class 10th NCERT math students. तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 14 से शुरू करते हैं क्योंकि एग्जाम बहुत करीब है, मेरी तबीयत भी ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि ये 14 से हम लोग और क्वेश्चन कर लें, एक वीडियो यहाँ पर और हो जाए। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 14 शुरू करेंगे। तो यहाँ मैंने बोर्ड पे लगा दिया आपके लिए क्वेश्चन नंबर 14। तो क्वेश्चन नंबर 14 में क्या कहा गया है student, one card is drawn from a well shuffled deck of 52 cards. तो यहाँ पर बच्चों क्वेश्चन नंबर 14 जो है वो कार्ड्स से रिलेटेड है, प्लेइंग कार्ड्स से रिलेटेड है क्वेश्चन। तो मैंने आपको इंट्रोडक्शन वीडियो में प्लेइंग कार्ड्स किस किस तरह के होते हैं, कैसे होते हैं, सारा मैंने इंफॉर्मेशन वहां पर आपको दी है, ठीक है। और तो वहां पर अगर आपको कार्ड्स के बारे में नॉलेज नहीं है तो आप इंट्रोडक्शन वीडियो के लास्ट पार्ट पे जाके देख सकते हैं, वहां पर मैंने कार्ड्स के बारे में आपको बताया है। तो चलिए, एक वेल शफल्ड डेक है, डेक का मतलब गड्डी, ताश की गड्डी, जिसमें 52 कार्ड्स हैं। तो 52 कार्ड्स होते हैं ताश की गड्डी में। Find the probability of getting, तो हमें प्रोबेबिलिटीज निकालनी है। फर्स्ट पार्ट में कहा गया a king of red colour, a king of red colour students, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 का सॉल्यूशन ये रहा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 चल रहा है स्टूडेंट्स, 13 तक हमने लास्ट वीडियो में किया हुआ है। जिन बच्चों ने इससे पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां जाके आप देख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 14 का फर्स्ट पार्ट हमसे पूछा गया है कि Probability निकालनी है हमें रेड किंग की, ठीक है। किंग का कार्ड हो और रेड हो, तो रेड किंग जो है बच्चों, रेड किंग जो है वो दो होते हैं, ठीक है। टोटल किंग जो है बच्चों 4 होते हैं और रेड किंग बच्चों होते हैं दो, ठीक है। तो रेड किंग मतलब एक डायमंड में होगा और एक हार्ट में होगा, ठीक है। तो रेड किंग की Probability बच्चों निकालनी है। तो टोटल आउटकम्स कितना है हमारे पास 52, क्योंकि जो ताश की गड्डी है उसमें 52 कार्ड्स हैं। तो आपके जो आंसर हैं पॉसिबल वो 52 तरह से आ सकते हैं, ठीक है। और आपके फेवरेबल आउटकम्स हो गए, रेड कलर का किंग आना चाहिए तो दो हो गए, तो 2 फेवरेबल आउटकम्स। अच्छा, फॉर्मूला मैंने यहाँ पर नहीं लिखा, तो यहाँ पर अ, क्योंकि हम लोग पहला क्वेश्चन कर रहे हैं तो फॉर्मूला लिख देते हैं। किसी भी इवेंट की Probability बच्चों क्या होगी, ठीक है, किसी भी इवेंट की Probability क्या होगी, हम लोग जो है टेंथ क्लास में Theoretical अप्रोच यानी कि मतलब Classical अप्रोच से Probability निकालते हैं, तो ऊपर लिखते हैं number of favourable outcomes upon में total number of outcome, total number of outcomes. बोलो हाँ या ना। अब बच्चों क्योंकि फर्स्ट पार्ट में हमसे पूछा गया कि Probability निकालिए रेड कार्ड हो और किंग हो, ठीक है, रेड कार्ड हो और किंग, तो बच्चों टोटल आउटकम्स यहाँ पर कितने होंगे 52, और रेड कलर के किंग कितने हो सकते हैं, दो हो सकते हैं एक गड्डी में, एक डेक में, तो टू अपॉन फिफ्टी टू। इसको सॉल्व कर दें अगर तो टू वन ज़ टू, यहाँ हो जाएगा टू टू ज़ फोर, टू सिक्स ज़ ट्वेल्व, तो आंसर होगा one upon twenty six students. ये फर्स्ट पार्ट का हमारा आंसर वेरी सिंपल हो चुका। नेक्स्ट पार्ट है बच्चों यहाँ पर a face, sorry a face card, ठीक है, अ फेस कार्ड। दूसरा बच्चा बच्चों क्वेश्चन Probability निकालनी है a face card, a face card. Face card बच्चों अगर हम देखें तो हार्ट में कितने फेस कार्ड मैंने आपको बताए थे, ठीक है, एक चार तरह के पत्ते होते हैं, हार्ट, स्पेड, डायमंड और क्लब, ठीक है, चार तरह के पत्ते होते हैं, ठीक है, एक गड्डी में। तो फेस कार्ड अगर हम हार्ट में देखें तो हार्ट में मैंने आपको बताया था कि हार्ट में तीन फेस कार्ड होते हैं, three face card, joker, queen and king, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम जाएं क्लब में तो क्लब में तीन तरह के जोकर, क्वीन एंड किंग। फिर हम स्पेड की बात करें तो स्पेड में तीन तरह के जोकर, क्वीन एंड किंग। फिर अगर हम बात करें डायमंड की तो डायमंड में तीन तरह के face card, joker, king and queen, ठीक है। तो टोटल आपके, अ, कितने फेस कार्ड हो जाएंगे, आपके पास गड्डी पूरी है तो टोटल आउटकम्स तो हो जाएंगे 52, और फेवरेबल आउटकम्स आपके रहेंगे फेस कार्ड। तो फेस कार्ड कितने हो गए, चार तरह के कार्ड्स हैं और हर, अ, कार्ड में, हर डायमंड में तीन फेस, ठीक है, इस तरीके से हार्ट में तीन फेस, इसी तरीके से, अ, क्लब में तीन फेस, इसी तरीके से स्पेड में तीन फेस। तो टोटल फेस कार्ड हो गए आपके पास 12, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे बच्चों ऊपर फेवरेबल आउटकम्स में 12, और यहाँ से इसको काट सकते हैं, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, इसको काट दीजिए, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। फिर काट सकते हैं यहाँ पर टू थ्री ज़ा सिक्स, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स। तो ये आ गया आपके पास बच्चों three upon thirteen, three upon thirteen. तो फेस कार्ड निकल आएगा, इसकी Probability क्या बनेगी, थ्री अपॉन थर्टीन बनेगी बच्चों। कितनी बनेगी, थ्री अपॉन थर्टीन।
नेक्स्ट पार्ट है इसका अ रेड फेस कार्ड। अच्छा, फेस कार्ड हो रेड हो, यहाँ पर कलर से कलर नहीं था, कोई भी कलर का फेस कार्ड चलेगा। अब इन्होंने कंडीशन लगा दी यहाँ पर थर्ड पार्ट में कि फेस कार्ड हो लेकिन रेड हो, ठीक है, a face card, a red face card, ठीक है, यहाँ पर बच्चों a red face card, a red face card. तो बच्चों रे-, रेड फेस कार्ड आने की क्या Probability बनेगी, टोटल आउटकम्स तो वही रहेंगे 52। अब रेड वाले में फेस कार्ड, मतलब रेड वाले में एक तो डायमंड आ जाएगा, एक हार्ट आ जाएगा, और डायमंड में 3 फेस कार्ड और हार्ट में 3 फेस कार्ड, तो टोटल फेस कार्ड हमारे पास कितना होगा 6। तो फेवरेबल आउटकम्स कितना बन जाएगा 6 बच्चों। यहाँ फिर से काट देंगे, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो बच्चों आ जाएगा थ्री अपॉन ट्वेंटी सिक्स। यहाँ पर आंसर थर्ड पार्ट में क्या बनेगा three upon twenty six students. अब इसी क्वेश्चन में एक फोर्थ पार्ट बल्कि फिफ्थ सिक्स्थ पार्ट है, ठीक है। तो फिफ्थ पार्ट में बच्चों क्या कहा है, फिफ्थ पार्ट में कहा है द जैक ऑफ हार्ट्स, ठीक है, the jack of heart, fourth part में, सॉरी है ना, तो फोर्थ पार्ट में ही तो कर रहे हैं, ठीक है, थर्ड हो गया। फोर्थ पार्ट में कहा गया है जैक होना चाहिए। फोर्थ पार्ट में क्या करना, कहा गया है कि हमें Probability निकालनी है, द Probability हमें निकालनी है द जैक ऑफ हार्ट, ठीक है, द जैक ऑफ हार्ट की, द जैक ऑफ हार्ट। तो हार्ट में जैक, तो हार्ट में जो जैक का कार्ड होगा वो एक ही होगा बच्चों, है ना, और टोटल आपके पास पूरी गड्डी है, टोटल आउटकम्स 52, और एक फेस कार्ड की बात करिए जो कि जैक है वो एक ही होगा ना हार्ट में, तो ठीक है, हार्ट के ही, हार्ट का ही जैक आना चाहिए, इसकी क्या Probability है। तो हमारा फेवरेबल आउटकम 1 है और टोटल आउटकम 52, तो यही इसका आंसर हो जाएगा बच्चों फोर्थ पार्ट का वन अपॉन फिफ्टी टू। अब फिफ्थ पार्ट देखते हैं स्टूडेंट्स, फिफ्थ पार्ट में क्या कहा गया है, अ स्पेड, मतलब कार्ड हो और स्पेड का हो। यहाँ पर देखो बच्चों, ठीक है, इसके बाद, अ, हम लोग बात कर रहे हैं फिफ्थ पार्ट की, तो Probability निकालनी है अ स्पेड कि स्पेड का कार्ड हो, स्पेड का कार्ड हो मतलब हुक्म का पत्ता हो, ठीक है। तो स्पेड में टोटल कार्ड कितने होते हैं, ठीक है, हर एक में टोटल 13 कार्ड होते हैं, स्पेड में 13, ठीक है, उसके बाद हार्ट में 13, उसके बाद डायमंड में 13, उसके बाद क्लब में 13, ठीक है। तो वो स्पेड कार्ड, तो स्पेड कार्ड टोटल आउटकम्स कितने हैं 52। अब इन 52 में से आपके पास कोई भी स्पेड का कार्ड आ जाएगा, इसकी Probability क्या है, तो यहाँ पर टोटल कार्ड कितने हैं स्पेड के 13, तो ये हो गया। अब 13 वन द थर्टीन, थर्टीन फोर द फिफ्टी टू, तो ये बच्चों आ जाएगा वन अपॉन फोर आंसर इसका फिफ्थ पार्ट का कितना आ जाएगा वन अपॉन फोर। अब नेक्स्ट है बच्चों हमारे पास Sixth part, the queen of diamond, diamond की क्वीन आ जाए इसकी क्या Probability है सिक्स्थ पार्ट में। सिक्स्थ पार्ट क्या है कि आपसे पूछा है a queen, a queen of diamond, ठीक है, अ क्वीन ऑफ डायमंड, तो डायमंड में एक ही क्वीन होगी, टोटल आउटकम 52 और फेवरेबल आउटकम कितना है 1 है यहाँ, तो वन अपॉन फिफ्टी टू ये लास्ट पार्ट का आंसर है, ठीक है। तो ये छह पार्ट हमारे कंप्लीट हो गए, वन अपॉन फिफ्टी टू। तो इसको करते हैं रफ और बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 15 के साथ। तो क्वेश्चन नंबर 14 हो गया, रफ कर दिया जाए, आप लोग यहाँ से नोट कर लेंगे, मैच कर लेंगे आंसर आंसर शीट से। चलिए रफ करते हैं, बहुत बढ़िया। तो बच्चों अब करते हैं हम लोग 15, क्वेश्चन नंबर 15, 14 हम लोग का हो चुका है। तो बहुत ही सिंपल ये चैप्टर है, ठीक है। तो कोई थोड़ा सा भी प्रैक्टिस आप कर लेंगे इस चैप्टर पे तो ये मार्किंग चैप्टर है एक तरह से, यहाँ से नंबर बनते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 15 करते हैं। यहाँ पर मैंने बोर्ड पर 15 क्वेश्चन नंबर 15 लगा रखा है, वहाँ से आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन नंबर 15 हमारी NCERT की बुक में क्या है। और मैं यहाँ पर पढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर 15। बच्चों 5 cards, the 10, jack, queen, king and ace of diamond are well shuffled with their face downwards. वो तो यहाँ पर 5 कार्ड लिए गए, ठीक है, 5 कार्ड लिए गए, ठीक। यहाँ पर 5 कार्ड हैं, एक कार्ड ये है, एक कार्ड ये है, एक कार्ड ये है, ये 3 कार्ड हो गए, एक कार्ड ये है, और ठीक है, इनको उल्टा करके रखा है, 1 2 3 4 और एक और, इनको उल्टा करके रख दिया है ताकि हमें ना पता चले कि कौन सा कार्ड किसका है, ठीक है। और वो कार्ड ये 5 जो निकाले गए हैं वो हमें बता दिए कि भाई ये कार्ड कौन कौन से हैं। तो इन 5 कार्ड में से एक कार्ड है 10, एक कार्ड होगा 10 का बच्चों, ठीक है। और दूसरा कार्ड है, अच्छा ये सब डायमंड के कार्ड हैं, दूसरा कार्ड है जैक का, ठीक है, 10, ये सब डायमंड के कार्ड हैं। किसके कार्ड हैं? डायमंड के। इस तरीके का सिंबल जो होता है रेड कलर में होता है, ठीक है। एक 10 है इसमें, एक जैक है इसके अंदर, ठीक है, एक क्वीन है, और बुक कह रही है कि।
एक जैक हो गया, एक क्वीन हो गई और एक किंग हो गया, एक एस, एस हो गया, ठीक है। एक क्वीन हो गई, एक क्वीन हो गई, एक किंग हो गया, एक एस हो गया। एस, एस का मतलब इक्का, ठीक है। One two three four five card है। आप कौन सा कार्ड कहाँ पर है हमें नहीं पता, वेल शफल्ड है, ठीक है। इसको अच्छे से फेंट लिया गया, गड्डी फेंट ली गई, पांच कार्ड की है ये, पांच कार्ड ही हैं, पांच कार्ड से हमें खेलना है। देखिए क्या खेलना है, कैसे खेलना है। One card is then picked up at random. <clears throat> अब क्या होता है कि इसमें से एक कार्ड हम रैंडमली चूज करते हैं। तो फर्स्ट पार्ट में पूछा गया है कि what is the probability the card is queen, क्या Probability होगी कि आपके हाथ में क्वीन का कार्ड आ जाएगा। तो सबसे पहले किसी भी इवेंट की Probability Theoretical अप्रोच से हम कैसे निकालते हैं, टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स नीचे लिखते हैं, total number of outcomes, outcomes नीचे लिखेंगे और ऊपर लिखेंगे प्यारे बच्चों number of favourable outcomes, number of favourable outcomes, ठीक है बच्चों। तो बच्चों यहाँ पर जो फर्स्ट पार्ट है इस सवाल का, जैसे कि आप देख रहे हैं बोर्ड पे, हमसे पूछा गया है कि क्वीन आपके हाथ में आ जाएगी, इन्हीं पांच का खेल है, अब पूरी गड्डी का मतलब नहीं, इन पांच से खेल चल रहा है कि आपके हाथ में क्वीन आ जाएगी, इसकी क्या Probability है। तो टोटल आउटकम से बच्चों क्या है, पांच, आपके आंसर पांच तरह से आ सकते हैं, ठीक है। तो जब आप पत्ता निकालेंगे हो सकता है टेन आ जाए, हो सकता है जैक आ जाए, हो सकता है क्वीन आ जाए, हो सकता है किंग आ जाए, हो सकता है एस आ जाए, तो पांच तरह से आ सकते हैं। तो टोटल आउटकम्स हो गए पांच। अब आप फेवरेबल आपका है क्वीन की, आपके हाथ में क्वीन आ जाए तो एक ही फेवरेबल है आपका, तो वन अपॉन फाइव, ये आंसर हो गया फर्स्ट पार्ट का, बहुत सिंपल, ठीक है, वन अपॉन फाइव। अब नेक्स्ट पार्ट क्या कहा इन्होंने, नेक्स्ट पार्ट में कहा है कि इफ इस क्वीन इज ड्रॉन, अब ये घटना घट जाती है, मान लो सेकंड पार्ट में समझो ये घटना घट जाती है कि आपके हाथ में क्वीन ही आ गई, क्वीन ही आ गई, and put aside what is the probability that the second card picked up. अब सेकंड पार्ट में भी दो पार्ट दिए हैं, कह रहा है कि फिर उसके बाद एक एस आ जाए, इसकी क्या Probability है। सेकंड पार्ट में भी दो पार्ट है, तो सेकंड पार्ट का पहला, सेकंड पार्ट का पहला पार्ट करेंगे, जिसमें सेकंड पार्ट का पहला पार्ट करेंगे जिसमें इन्होंने कहा है कि एस आ जाए, सेकंड पार्ट का फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट का ए पार्ट, कहा इन्होंने कि Probability हो जाए कि एस आ जाए आपके हाथ में, इसकी क्या Probability. अच्छा अब हुआ क्या समझो, इन्होंने कहा कि मान लो जो पहला, अ, जो हमने वर्क किया कि हम क्वीन को निकालना चाह रहे थे और सपोज दैट आपके हाथ में यहाँ से कहीं से जो भी आपने मान लो ये कार्ड आपने चुना तो ये क्वीन का ही था और ये घटना घट गई, आपके हाथ में क्वीन आ गया, तो कह रहे हैं कि इसको फिर पत्ते को हटा दो यहाँ से, ये क्वीन का पत्ता हमने यहाँ से हटा दिया, ठीक है।
अब हटाने के बाद उन्होंने कहा अब फिर से करना है, और अब Probability एस की क्या होगी कि एस आपके हाथ में आ जाए उसकी Probability. अब टोटल आउटकम से बच्चों चार ही बचे क्योंकि क्वीन हट चुकी है और हम एस लाना चाहते हैं, इक्का लाना चाहते हैं, उसकी Probability क्या होगी, तो अब फेवरेबल हमारा वन ही है, ठीक है, तो वन अपॉन तो एस आने की Probability हो गई। अब सेकंड का बी पार्ट में बच्चों फिर से उन्होंने पूछ लिया, सेकंड के बी पार्ट में कह रहे हैं कि अब वो क्वीन वाला जो पहला पत्ता निकल गया था वो तो हटा ही दिया बिल्कुल। अब कह रहे हैं कि अ क्वीन की Probability, अ क्वीन की क्वीन आ जाए, इसकी Probability फिर से बताओ। तो बच्चों वो पहली बार में क्वीन तो निकल चुका, अब क्वीन तो यहाँ पे है नहीं, है ना। अब यहाँ पे क्यों नहीं, अब बताओ ये निकालोगे तो भी क्वीन नहीं आएगी, ये निकालोगे तो भी क्वीन नहीं आएगी, ये निकालोगे तब भी क्वीन नहीं आएगी, ये निकालोगे तब भी क्वीन नहीं आएगी। अब क्वीन आई ही नहीं, आई ही नहीं सकती क्योंकि यहाँ पत्तों में किसी में भी क्वीन है नहीं, क्योंकि क्वीन वाला पत्ता तो निकल गया है, ठीक है। तो बच्चों ये तो इम्पॉसिबल इवेंट हो गया, तो यहाँ Probability क्या बनेगी बच्चों, जीरो बनेगी, ठीक है, इसको ध्यान रखना। तो ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम बच्चों चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ, ठीक है। रफ कर दें इसको, नोट कर लिया आपने, समझ गए, ठीक है। स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं आप यहाँ पर, और अगर दिक्कत हो रही है कि बहुत स्लो स्लो चल रहा है वीडियो तो आप अपनी स्पीड बढ़ा सकते हैं। यूट्यूब में ये ऑप्शन दिया हुआ है कि आप स्पीड बढ़ाकर देख सकते हैं, ठीक है। और जो क्वेश्चन आता है उसे स्किप कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बच्चों करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, और क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन मैंने यहाँ पर बोर्ड पे लगा दिया है आप लोगों के लिए। एक बुक मैंने अपने लिए रख रखी है यहाँ पर पढ़ने के लिए, ठीक है, ताकि मैं भी क्वेश्चन, क्योंकि ये डिजिटल बोर्ड तो है नहीं कि क्वेश्चन इसमें लिखा हुआ आ जाएगा, लेकिन फिर भी बहुत अच्छा चल रहा है जो भी है, समझ में आना चाहिए, ठीक है। पढ़ाई चाहे कैसे भी करो, क्लियर होनी चाहिए चीज़ें, चाहे डिजिटल बोर्ड हो चाहे वाइट बोर्ड हो, पढ़ने वाला होना चाहिए और अच्छे से समझ में आना चाहिए, पढ़ाने वाला भी अच्छा होना चाहिए, जो बात है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। अब जो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आप देख रहे हैं यहाँ पर दिया हुआ है twelve defective pens are accidentally mixed with one hundred thirty two good ones. तो गुड पेन, ठीक है बच्चों, यहाँ पर जो हमारे अच्छे पेन हैं, गुड पेन, गुड पेन्स हमारे हैं वन थर्टी टू, ठीक है, ये अच्छे पेन थे वन थर्टी टू। और क्वेश्चन कह रहा है कि ट्वेल्व डिफेक्टिव पेन है, तो डिफेक्टिव पेन कितने हैं, ट्वेल्व हैं। डिफेक्टिव, डिफेक्टिव pens. तो बच्चों डिफेक्टिव पेन्स कितने हैं? 12। तो टोटल पेन कितने हो गए बच्चों? टोटल पेन्स कितने हो गए बोलो जल्दी से, जोड़ देंगे two and two four, one four four हो गए, ठीक है। कितने हो गए? वन फोर्टी फोर पेन हो गए टोटल, और वो मिक्स हो गए आपस में, डिफेक्टिव पेन और गुड वंस दोनों, अच्छे पेन और डिफेक्टिव पेन दोनों मिक्स हो गए, ठीक है। It is not possible to just look at a pen and tell whether और नॉट। तो बच्चों एक मिनट, थोड़ा सा एक प्रॉब्लम है। तो बच्चों हम लोग बात कर रहे थे क्वेश्चन नंबर 16 पे। यहाँ पर हमारे पास गुड पेन्स कितने हैं? 132, डिफेक्टिव पेन कितने हैं? 12, और टोटल पेन्स हो गए 144, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम आ गई थी यहाँ पर, इसलिए मुझे वीडियो पॉज करना पड़ा, ठीक है। होता है, काम कर रहे हैं बीच में एकदम कोई दिक्कत आ जाए। चलिए लौट के आते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन पे। तो यहाँ पर वो पेन मिक्स हो गए हैं और हमें नहीं पता चल रहा कि कौन सा अच्छा पेन है और कौन सा डिफेक्टिव है, ठीक है। One pen is taken out at random from this lot. अब इस टोटल पेन में से हमने क्या करा कि एक पेन जो है वो रैंडमली निकाल लिया। Determine the probability the pen taken out is good one. क्या Probability बनेगी, क्या बच्चों क्या Probability बनेगी कि एक अच्छा पेन ही आपके हाथ में आए, है ना, एक अच्छा पेन ही आपके हाथ में आए, इसकी क्या Probability है, ठीक है। तो Probability का फॉर्मूला हम लगाएंगे पहले, total number of outcomes, total number of outcomes बच्चों, ठीक है, और ऊपर लिखते हैं हम लोग number of favourable outcomes, favourable outcomes. Formula ज़रूर लिखें हर सवाल में। अब बच्चों हमारे जो इवेंट है वो क्या है, एक अच्छा पेन आ जाए हमारे हाथ में, इसकी क्या Probability है, क्योंकि दोनों मिक्स है ना, एक अच्छा पेन आ जाए इसकी क्या Probability. तो टोटल आउटकम्स कितने हैं 144। आप 144 में से कोई सा ही पेन चूज कर सकते हैं, तो ये टोटल आउटकम्स। अब अच्छे पेन कितने हैं इसमें 132, ये फेवरेबल हो जाएंगे आपके। अब इसको सॉल्व करें बच्चों, तो यहाँ से हम 2 से काट दें, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू टू ज़ा फोर, और यहाँ टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो ये हो गया सिक्सटी सिक्स अपॉन सेवेंटी टू। अभी और सिंपल कर सकते हैं इसको, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो ये आ गया थ्री थ्री और नीचे आ गया थर्टी सिक्स। अभी और सिंपल हो सकता है, 3 से काट सकते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो फाइनली हमें मिला इलेवन अपॉन ट्वेल्व। तो ये Probability होगी कि आपके हाथ में एक अच्छा पेन आ जाएगा, ठीक है, इलेवन अपॉन ट्वेल्व। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 16 भी कंप्लीट हो चुका। अब चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 17 पर।
तो रफ करना पड़ेगा, आप लोग समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर 17 यहाँ पर बोर्ड पे ये रहा आपके सामने, ठीक है, जैसे कि, हम्म, केबीसी चल रहा, ये रहा स्क्रीन। चलो question number 17, a lot of 20 bulbs contain 4 defective ones. तो 20 बल्ब हैं जिसमें, अ, 4 डिफेक्टिव हैं, तो one bulb is drawn at random from the lot, what is the probability that is bulb is defective. तो क्या Probability है कि पहले पार्ट में पूछा कि क्या Probability है कि वो बल्ब डिफेक्टिव बल्ब होगा, ठीक है। तो चलिए पह-, इसका फर्स्ट पार्ट करते हैं। तो यहाँ पर बच्चों हमें गिवन क्या है, ठीक है, पहले तो टोटल बल्ब है कितने, ठीक है, टोटल बल्ब कितने हैं बच्चों, टोटल बल्ब हैं बच्चों 20। अब डिफेक्टिव कितने हैं उसमें से, डिफेक्टिव कितने हैं, डिफेक्टिव बल्ब कितने हैं, तो वो बच्चों कह रहे हैं 4 हैं। तो गुड बल्ब कितने हो गए, गुड बल्ब कितने हो गए, गुड बल्ब हो गए हमारे पास 16 बच्चों, ठीक है। अब बच्चों हमसे पूछ लिया, फार्मूला लिखेंगे probability E equal to total number of outcomes, total number of outcomes upon में favourite number of favourable outcome, number of favourable outcomes. हमसे पूछा कि आपके हाथ में उसमें से रैंडमली हम, उम, 20 बल्ब में से एक बल्ब निकाल लेते हैं, तो डिफेक्टिव बल्ब आपके हाथ में आ जाए, डिफेक्टिव बल्ब आपके हाथ में आ जाए, इसकी क्या Probability है। तो बच्चों टोटल बल्ब कितने हो गए 20, और डिफेक्टिव कितने हैं यहाँ पर 4, तो फेवरेबल हो जाएंगे 4, तो 4 वन द फोर, फोर फाइव द ट्वेंटी, तो वन अपॉन फाइव आ जाएगी बच्चों Probability. कितनी आ जाएगी वन अपॉन फाइव। ये इसका फ-, फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन था। अब बच्चों इसका सेकंड पार्ट में क्या कहा गया, suppose the bulb drawn in first, जो फर्स्ट पार्ट में हमने जो भी, अ, इवेंट था हमारा, ठीक है, इज नॉट डिफेक्टिव। अगर आपके हाथ में, ठीक है, अ, नॉट डिफेक्टिव बल्ब आ गया, ठीक है, नॉट डिफेक्टिव बल्ब आ गया, नहीं sorry, not defective and is not replaced, ठीक है, आपके हाथ में नॉट डिफेक्टिव मतलब एक अच्छा बल्ब आ गया आपके हाथ में और फिर आपने उसे अलग रख दिया, ठीक है, अच्छा बल्ब आने के बाद उसे अलग रख दिया, रिप्लेस नहीं किया। Now one bulb is drawn at random from the rest, अब बचे हुए बल्ब में से एक बल्ब फिर निकाला, तो what is the probability that this bulb is not defective, क्या Probability होगी कि ये एक, अ, डिफेक्टिव बल्ब नहीं होगा, ठीक है, एक अच्छा बल्ब होगा, ठीक है। तो बच्चों क्या हुआ कि जब हमने ये वाली जो प्रोसेस था इसको किया कि हमने वो ट्वेंटी बल्ब में से एक बल्ब निकाला, तो डिफेक्टिव बल्ब आने की Probability तो ये थी, लेकिन क्या हुआ कि हमारे हाथ में एक अच्छा बल्ब आ गया, नॉट डिफेक्टिव बल्ब आ गया। तो हमने कहा भाई ये तो जल रहा है, तो हमने उसको रख दिया, हमने उसको अलग रख दिया। अब टोटल बल्ब आपके पास कितने बचे फिर लॉट में कितने बल्ब बचे अब? तो बच्चों टोटल बल्ब लॉट में अब बचे 19, क्योंकि एक बल्ब तो हमने निकाल दिया, और डिफेक्टिव बल्ब अभी भी उतने ही बने हुए हैं, क्योंकि डिफेक्टिव बल्ब तो नहीं निकला, डिफेक्टिव बल्ब तो नहीं निकला। डिफेक्टिव बल्ब कितने बने हुए हैं? अभी भी 4 बने हुए हैं, ठीक है। और गुड बल्ब मतलब नॉट डिफेक्टिव लिख दे, गुड बल्ब लिख दो या नॉट डिफेक्टिव लिख दो, ठीक है। तो यहाँ पर क्योंकि क्वेश्चन में गुड बल्ब नहीं लिखा है, वहाँ पर नॉट डिफेक्टिव लिखा है, तो हम भी नॉट डिफेक्टिव लिख देते हैं। ऊपर भी आप ऐसे ही लिख सकते हो, कोई उसमें दिक्कत नहीं है, दोनों तरह से सही। नॉट डिफेक्टिव बल्ब कितने बचे? तो नॉट डिफेक्टिव बल्ब बचे 15 बच्चों। अब क्वेश्चन कह रहा है कि क्या Probability होगी कि आपके हाथ में नॉट डिफेक्टिव बल्ब ही आए। नॉट डिफेक्टिव की क्या Probability होगी? नॉट डिफेक्टिव बल्ब आ जाए तो total outcome, total number of outcomes कितने बनेंगे यहाँ पे? 19, और फेवरेबल कितने बनेंगे? 15। तो 15 अपॉन 19 यहाँ Probability बनेगी कि सेकंड टाइम में आपके पास नॉट डिफेक्टिव बल्ब आए, ठीक है, 15 अपॉन 19। ये क्वेश्चन नंबर 17 भी हमारा इस तरह से हो गया। अब बच्चों करते हैं क्वेश्चन नंबर 18। रफ कर दिया जाए, बोलो रफ कर दिया जाए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 भी मैंने यहाँ पर बोर्ड पे लगा दिया आप लोगों के लिए, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर 18 यहाँ पर ये रहा, ठीक है। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 18, तो क्वेश्चन नंबर 18 करते हैं। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 18 में कहा गया है अ बॉक्स कंटेन 90 डिस्क, ठीक है। एक बॉक्स है उसमें 19 डिस्क है, ठीक है, सीडी डिस्क मान लो आप, which are named, which are numbered, sorry, which are numbered 1 to 90, और उन पे नंबर पड़े हुए हैं, हर डिस्क पे एक नंबर पड़ा हुआ है, ठीक है, 1 से 90 तक। If one disc is drawn at random from the box, अगर बॉक्स में से, और वो मिली है सब, मतलब सीरीज से नहीं रखी, इधर उधर रखी हुई हैं, उल्टी सीधी मिली हुई हैं सब, कौन सा नंबर कहाँ है हमें नहीं पता, कौन सी नंबर की डिस्क कहाँ पर है हमें ऐसा नहीं पता है, और रैंडमली हमने उसमें से एक डिस्क निकाली। Find the probability that it, uh, it bear a 2 digit number. क्या Probability होगी कि आपके हाथ में 2 डिजिट नंबर वाली डिस्क आ जाएगी, ठीक है। तो बच्चों पहली चीज तो ये कि हर डिस्क पे नंबर पड़ा हुआ है 1 2 3 4 ऐसे डॉट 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 90 तक नंबर पड़े हुए हैं, ठीक है। अब पहले तो Probability का फॉर्मूला, ठीक है, total number of outcomes, total number of outcomes.
ये मैं फार्मूला बार बार रफ कर देता हूँ, फिर लिखता हूँ। कभी सोचा आपने मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ? सोचा? मैं चाहूँ तो फार्मूला बार बार ना लिखूं, ठीक है, उसको लिखा रहने दूं, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में वही यूज कर लूँ, ठीक है। लेकिन मैं पता है क्यों लिखता हूँ नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम? मैं इसलिए लिखता हूँ कि बार बार फार्मूला लिखूंगा, आप बार बार फार्मूला सुनेंगे, आपको याद हो जाएगा नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम। समझे? नहीं समझे? तो बच्चों, क्योंकि जो चीज़ हमारी आंखों के सामने बार बार होती रहे और हमारे कान उसको बार बार सुनते रहे, वो हमें बहुत अच्छे से याद हो जाती हैं चीज़ें, ठीक है। तो probability E equal to number of favourable outcomes upon में टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स। हमारे पास डिस्क है वन टू नाइन्टी और फर्स्ट पार्ट में, इसका फर्स्ट पार्ट में Probability पूछा है कि टू डिजिट, टू डिजिट वाली डिस्क आपके हाथ में आ जाएगी, इसकी क्या Probability है? टू डिजिट वाली डिस्क, ठीक है, two digit number disc, two digit number disc आपके हाथ में होगी, एक रेंडमली चूज कर रहे हो आप, क्या Probability है? टोटल नंबर ऑफ आउटकम तो बच्चों हो गए नाइन्टी। अब बच्चों टू डिजिट वाले कितने हो गए? तो देखिए वन टू नाइन है ना, देखिए बच्चों वन टू नाइन, यहाँ पर वन टू नाइन तो नंबर क्या रहेंगे, वन डिजिट में रहेंगे, फिर उसके बाद टू डिजिट शुरू हो जाएगी। टोटल नंबर आपके पास नाइन्टी है, तो वन टू नाइन हमें कितने नंबर मिलेंगे वन डिजिट में, नाइन नंबर। तो टोटल नंबर है नाइन्टी, नाइन्टी में से नाइन को घटा देंगे, यहाँ पर कितना बचेगा, एट्टी वन नंबर ऐसे हैं जो टू डिजिट में, एट्टी वन नंबर ऐसे हैं जो टू डिजिट में। तो बच्चों यहाँ पर फेवरेबल आउटकम्स हमारा एट्टी वन हो जाएगा। अब नाइन से काट सकते हैं, नाइन नाइन से एट्टी वन, नाइन टेन द नाइन्टी, तो ये आ जाएगा nine upon ten. First part की Probability ये होगी, टू डिजिट नंबर आपके हाथ में आ जाए, इसकी Probability क्या है, नाइन अपॉन टेन। ठीक है बच्चों। नेक्स्ट बच्चों यहाँ पर पूछा है सेकंड पार्ट में अ परफेक्ट स्क्वायर नंबर, ठीक है। अब आपके हाथ में एक ऐसी डिस्क आ जाए, आपके हाथ में एक ऐसी डिस्क आ जाए कि क्या हो कि वो परफेक्ट स्क्वायर नंबर हो, परफेक्ट स्क्वायर, स्क्वायर नंबर हो, शॉर्ट में लिख दिया मैंने, परफेक्ट स्क्वायर नंबर हो। अब बच्चों वन से नाइन्टी के बीच में, वन से नाइन्टी के बीच में कितने परफेक्ट स्क्वायर नंबर आते हैं, तो वन आ जाएगा, ठीक है, वन वन द वन, टू टू द फोर, थ्री थ्री द नाइन, फोर फोर द सिक्सटीन, है ना, फाइव फाइव द ट्वेंटी फाइव, सिक्स सिक्स द थर्टी सिक्स, है ना, और सेवन सेवन द फोर्टी नाइन, एट एट द सिक्सटी फोर, नाइन नाइन द एट्टी वन। तो ये नंबर परफेक्ट स्क्वायर है, ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। तो ये कितने हो गए, अब यहाँ पर काउंट कर लो, one two three four five six seven eight nine, तो नौ नंबर है हमारे पास परफेक्ट स्क्वायर। तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स तो वही रहेगा नाइन्टी, और परफेक्ट स्क्वायर हमारे हैं नाइन, तो nine upon ninety, nine one the nine, nine ten the ninety, तो वन अपॉन टेन हो जाएगी परफेक्ट स्क्वायर नंबर की डिस्क आपके हाथ में आ जाए, ठीक है। तो ये सेकंड पार्ट भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब बच्चों इसी में हमसे पूछा है एक थर्ड पार्ट, A number divisible by five, कि आपके हाथ में एक ऐसी डिस्क आ जाए जिसमें नंबर ऐसा हो जो फाइव से डिविजिबल हो, a number divisible by five, तो ये Probability पूछ ली, कोई दिक्कत नहीं। Probability हमसे पूछ ली a number divisible by five, ठीक है, a number divisible by five, a number divisible by five, तो ये इवेंट है हमारा। और टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स तो वही है नाइन्टी। अब बच्चों वन टू नाइन्टी कितने नंबर ऐसे हैं जो फाइव से डिविजिबल हो जाएँगे, तो एक तो फाइव हो जाएगा, फिर उसके बाद फिफ्टीन हो जाएगा, फिर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, है ना। तो जिन नंबर के लास्ट में आ रहे हैं, और इसके बाद चलो हम लिख ही देते हैं थर्टी फाइव हो जाएगा, जिससे कि आपको और क्लियर हो, फोर्टी फाइव हो जाएगा, फिर उसके बाद फिफ्टी फाइव हो जाएगा, फिर सिक्सटी फाइव हो जाएगा, फिर उसके बाद सेवेंटी फाइव हो जाएगा, फिर एट्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नाइन्टी फाइव तक तो नहीं जाएँगे क्योंकि नाइन्टी ही है लास्ट नंबर। अब नीचे आ जाओ, टेन हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, थर्टी हो जाएगा, फोर्टी हो जाएगा, ठीक है, फिफ्टी हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा, सेवेंटी हो जाएगा, एट्टी हो जाएगा और नाइन्टी भी हो जाएगा। तो कितने नंबर मिल गए, दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, दो चौदह, दो सोलह, दो अठारह। तो टोटल नंबर कितने हो रहे हैं बच्चों, एट्टीन हो रहे हैं यहाँ, ठीक है। तो एट्टीन जो है आपके फेवरेबल है, तो यहाँ पर इसको काट सकते हैं, नाइन टू ज़ा एट्टीन, नाइन वन ज़ा नाइन, ठीक है, ये आ गया टू अपॉन टेन, ठीक है, इसको काट दें, नाइन टू ज़ा एट्टीन और नाइन टेन ज़ा नाइन्टी। अब टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, तो और सिंपल करा तो वन अपॉन फाइव आ गई बच्चों Probability, ये थर्ड पार्ट की, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट्टीन हमारा कंप्लीट हो गया यहाँ पर, है ना। बोलो क्लियर हुआ क्वेश्चन नंबर एट्टीन, वन अपॉन फाइव। तो बच्चों यहाँ पर हमारे जो टोटल क्वेश्चन है वो है ट्वेंटी फाइव, और हम इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक ही रखे, एटीन तक सॉरी रखेंगे, और नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर नाइनटीन से शुरू करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर नाइनटीन से हम लोग शुरू करेंगे। तो मेरी तरफ से आप सभी लोगों को wish you all the best.